SPN9news देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं अनुजा। अगले साल 2022 में उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने हैं, जिसके लिए कांग्रेस पार्टी चुनाव की तैयारियों में जुटी हुई है। इससे पहले बता दें कि priyanka gandhi उत्तर प्रदेश में दौरे पर आती थी, लेकिन अब प्रियंका उत्तर प्रदेश में डेरा डाल चुकी हैं और लगातार दौरे कर रही हैं, प्रशिक्षण शिविर कर रही हैं, प्रतिज्ञा यात्रा कर रही हैं और लगातार जनता से रूबरू होती हुई भी नजर आ रही हैं। लेकिन इस बीच सबसे बड़ी बात यही है कि अब मैनेजमेंट टिप्स दिए जा रहे हैं कांग्रेस कार्यकर्ताओं में, जिसमें कैसे सोशल मीडिया हैंडल करना है इसको लेकर जो है कार्यकर्ताओं को जागरूक किया जा रहा है और लगातार बीजेपी की बुराइयों के बारे में बताया जा रहा है, आरएसएस की गलतियों को उजागर किया जा रहा है। इन्हीं सब मसलों पर हमारे इस प्रोग्राम में बातचीत करने के लिए हमारी गेस्ट पैनलिस्ट नेहा यहाँ पर मौजूद हैं। नेहा, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपसे यही पूछना चाहूंगी कि लगातार जैसे कि आप न्यूज़ कवर कर रही हैं उत्तर प्रदेश से रिलेटेड सारी, और लगातार जो है वो priyanka gandhi उत्तर प्रदेश में सक्रियता बढ़ा रही हैं और इसी को लेकर अब जो है वो कांग्रेस पार्टी के कई कार्यकर्ताओं को ये टिप्स दिए जा रहे हैं कि सोशल मीडिया को आप कैसे हैंडल करेंगे और उस हिसाब से जनता को आप खुद से कैसे कनेक्ट कर पाएंगे, ये चुनाव के लिए कितना कारगर साबित होगा?
अ, देखिए <clears throat> अनुजा, priyanka gandhi की अगर बात की जाए तो priyanka gandhi अ, उत्तर प्रदेश में खुद तो काम कर ही रही है, साथ में अब वो ये चाह रही हैं कि जो भी कांग्रेस के कार्यकर्ता हैं उत्तर प्रदेश में उनको एक-एक कदम जो, अ, आगे रखने की जो भी बात बताई जाए वो बड़े अच्छे से बताई जाए कि अगर आपको एक-एक कदम आगे रखना है, पग पग पे रखना है, वो कैसे रखना है और किस तरीके से रखना है। और इसका इसलिए भी बताया जा रहा है ये सब कि ये क्यों किया जा रहा है कि जनता को ज़्यादा से ज़्यादा कनेक्ट किया जा सके। देखिए, priyanka gandhi ने तो बखूबी अपना काम बड़े अच्छे से कर रही है, priyanka gandhi अपनी जिम्मेदारी को बड़े अच्छे से निभा रही है, लेकिन अब वो चाह रही है कि कांग्रेस के जितने भी कार्यकर्ता हैं, और चाहे वो छोटे हो चाहे या बड़े हो, कितने भी मतलब जो भी लोग कांग्रेस में शामिल हैं उत्तर प्रदेश के लिए वो अच्छे से अच्छा काम करके दिखाएं। और इसीलिए जैसे कि आपने अभी बताया कि सोशल मीडिया को कैसे हैंडल करना है, जनता को कैसे कनेक्ट करना है, अपनी जो रैलियां हैं वो किस तरीके से करनी है, प्रचार करने हैं वो किस तरीके से करने हैं। और यही कारण है कि जो कांग्रेस की बैठक हो रही है उसमें भी यही मुद्दे रखे जाते हैं कि पार्टी आलाकमान यही बताती है कि आने वाले विधानसभा चुनाव के लिए आपको किस तरीके से तैयारियां करनी है, किस तरीके से जनता से जमीनी हकीकत पर जुड़ना है जाकर।
देखिए, इससे पहले भी लगातार priyanka gandhi जो हैं वो कार्यकर्ताओं को प्रशिक्षण शिविर दे चुकी हैं। बता दूं कि जब कोरोना की सेकेंड वेव आए थे, उस वक्त भी लगातार priyanka gandhi वर्चुअल माध्यम से कांग्रेस कार्यकर्ताओं से जुड़ी हुई थी और लगातार उनसे रूबरू हो रही थी और उन्हें प्रशिक्षित किया जा रहा था। लेकिन नेहा, मेरा सवाल यही है कि कुछ दिनों पहले ही priyanka gandhi ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें महिलाओं को 40% पार्टी में उम्मीदवारी दिलाने की बात कही थी, लेकिन उसके बाद से जो है ये बातें सामने आने लगी थी कि कुछ ही दिन बाद उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर दी जाएगी, लेकिन अभी तक ये प्रक्रिया शुरू नहीं की गई है। इस पर क्या कहेंगे?
और देखिए, जैसे अभी आपने बताया कि कुछ वक्त पहले ये बयान दिया गया था कि 40% जो टिकट्स हैं वो महिलाओं को दिया जाएगा। हाँ, बिल्कुल ऐसा बयान आया था। और इसके साथ ही आपने बताया कि अभी जो प्रचार लिस्ट है जो भी, वो अभी तक जारी नहीं की है। इसके पीछे का देखिए बहुत कारण हो सकते हैं। अगर मैं आपको एक कारण बताऊं तो ये भी हो सकता है कि अभी कांग्रेस सिर्फ अपनी कुछ चुनावों को लेकर, उत्तर प्रदेश के चुनावों को लेकर कुछ ज़्यादा ही सजगता कर रही है, मतलब कि हर कदम को बड़ा चूक चूक के रख रही है। सबसे पहले कांग्रेस ये चाह रही है कि कांग्रेस पार्टी की जो आंतरिक कला, देखिए पंजाब में जो हुआ है उसको बखूबी सब जानते हैं, बड़े अच्छे से जानते हैं। और कांग्रेस पार्टी के अंदर एक मेंबर दूसरे मेंबर को ही कुछ ना कुछ तंज कसता हुआ नजर आता है। अब चाहे वो कोई भी हो, कोई किसी का भी ले सकते हैं, वो सिद्धू की बात कर ले या फिर अमरिंदर सिंह ने जिस तरीके से पार्टी छोड़ी है वो भी ले सकते हैं। तो कांग्रेस पहले ये चाह रही है कि कांग्रेस की पार्टी की जो आंतरिक कला है वो खत्म कर पार्टी में एकता बने, पार्टी में सब लोग मिलजुल कर काम करें। तो कहीं ना कहीं ये कारण भी माना जा सकता है कि इसी वजह से लिस्ट को जारी नहीं किया गया होगा।
देखिए, जैसा कि नेहा यहाँ पर कह रही हैं कि पार्टी में जो आंतरिक कला है उसे शांत करने की कांग्रेस पार्टी बहुत समय से कोशिश कर रही है, लेकिन हो नहीं सकी है। लेकिन मेरा नेहा आपसे यही सवाल है कि जैसे ही कि कांग्रेस पार्टी में आंतरिक कला जो है वो काफ़ी समय से है, पिछले एक डेढ़ साल से जो है आप पंजाब में देख रही हैं आप, उसके बाद राजस्थान में देख रही हैं, लेकिन अब उत्तर प्रदेश का चुनाव जो है वो काफ़ी अहम माना जा रहा है। तो इसमें आ, क्या लगता है आपको कि जो आंतरिक कला है वो शांत हो जाएगी? अगर शांत हो जाती है उसके बाद कांग्रेस पार्टी को कितना फायदा होगा, और अगर ये आंतरिक कला ऐसे ही चलता रहा तो इसमें कांग्रेस पार्टी को कितना नुकसान होगा?
और देखिए अनुजा, जो आप आंतरिक कलह की बात कर रहे हैं, हम देखिए पंजाब कांग्रेस में ये काफ़ी वक्त से चल रही है और मेरा मानना ये है कि जब से सिद्धू ने एंट्री करी है कांग्रेस में, जब से वो अध्यक्ष पद पर बैठे हैं, तब से इस आंतरिक कलह का कुछ और ही रूप हो गया है। मतलब पार्टी को चुनावों की तरफ ध्यान देना चाहिए, आने वाले पांच राज्यों में जो चुनाव है उन पर ध्यान देना चाहिए। लेकिन आप देख सकती हैं कि किस तरीके से रोज नई नई तस्वीर निकल कर आती है, रोज नए नए बयान आते हैं कि आज सिद्धू ने ये कह दिया, आज सिद्धू ने चन्नी के ऊपर तंज कसा, चन्नी ने सिद्धू के ऊपर तंज कसा। मतलब ये आपसी मतभेद खत्म नहीं हो रहे हैं, तो ये चुनावों के ऊपर क्या ध्यान देंगे। और जैसे कि आपने कहा है कि चुनावों पर क्या असर पड़ेगा, देखिए चुनावों पर तो बहुत गहरा असर पड़ सकता है अगर पंजाब कांग्रेस की आंतरिक कलह खत्म नहीं होती है। अगर कांग्रेस पार्टी में लोग ही एक, एक साथ मिलजुल कर काम नहीं करेंगे तो चुनावों में जनता के ऊपर तो बिल्कुल इसका असर पड़ेगा कि जनता तो साफ-साफ कह सकती है, और जनता से पहले तो विपक्षी पार्टियां ही बोल रही हैं कि इन लोगों की पार्टी की अपनी आंतरिक कलह खत्म नहीं है तो ये चुनावों पर जनता के लिए क्या ध्यान देंगे।
देखिए, अगले साल दो राज्यों में, पाँच राज्यों में चुनाव होने हैं, जिसमें से दो राज्य कांग्रेस पार्टी के लिए काफ़ी अहम माना जा रहा है, एक तो पंजाब और दूसरा उत्तर प्रदेश। लगातार उत्तर प्रदेश में जो है वो priyanka gandhi कार्यकर्ताओं में जान फूंक रही हैं, जीत के मंत्र देते हुए नजर आ रही है, लेकिन ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं पंजाब में धुंधली नजर आ रही है। और इस बीच जो है चरणजीत सिंह चन्नी लगातार काम तो कर रहे हैं, लेकिन जो priyanka gandhi अपनी एक्टिवनेस जिस तरीके से दिखा रही हैं वो सारी चीजें आपको पंजाब में देखने को कम मिलेंगी। नेहा, मेरा सवाल यही है कि priyanka gandhi जैसे टिप्स दे रही हैं, लेकिन पंजाब में ये सारी प्रक्रिया कहीं ना कहीं अभी जो है वो दिख नहीं रही है और चुनाव बहुत नजदीक आ रहे हैं, तो अगर कांग्रेस पार्टी इस तरह के जो तैयारियां हैं वो नहीं करेंगी तो इससे पार्टी को कितना नुकसान होगा?
आ, देखिए अनुजा, पंजाब की बात अगर कर रही हैं आप, देखिए पंजाब को अगर हम उत्तर प्रदेश से कंपेयर करें कि प्रियंका उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से काम कर रही है वो पंजाब में नहीं हो रहा है, चन्नी सरकार कर नहीं पा रही है। देखिए यहाँ पे एक अंतर ये भी हो सकता है कि इस वक्त उत्तर प्रदेश में सिर्फ priyanka gandhi अपनी कुर्सी पर बैठी हुई है, मतलब वो अभी उत्तर प्रदेश की ज़मीन पर कांग्रेस पार्टी की तरफ से priyanka gandhi उतरी हुई है और सारी जो जिम्मेदारी है उनके हाथ में है। लेकिन अगर हम पंजाब की बात करें तो देखिए पंजाब में इस वक्त अगर चन्नी कोई भी काम करते हैं, सबसे पहली बात तो यह है कि वो नए हैं, मुख्यमंत्री के पद पर वो अभी नए नए बैठे हैं, उनको जिम्मेदारियों का इतना नहीं वो है क्योंकि अमरिंदर सिंह भी पार्टी से इस्तीफा दे चुके हैं। उन्होंने ये सोचा था कि पार्टी में उनके रहने से उनको कुछ गाइडलाइंस मिलेंगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। दूसरी बात कि पहले सिद्धू चाहते थे कि वो मुख्यमंत्री पद पे बैठे, अब वो पद पर बैठ गए तो सिद्धू ने खुद उनका साथ छोड़ दिया था और अब उन दोनों के बीच में इस हद तक अनबन रहने लग गई है कि वो सिद्धू चन्नी को गाइड भी नहीं कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं दोनों राज्यों में ये अंतर भी हो सकता है कि चन्नी खुद अपनी मन मर्जी के मुताबिक वहाँ कुछ नहीं कर पा रहे हैं। जैसे कि अभी आज ही एक खबर आई थी, उन्होंने अपना बयान दिया है तो उन्होंने साफ-साफ ये कहा है चन्नी ने कि सिद्धू की मनमानी हमें मजबूरन माननी पड़ रही है। उसके पीछे भी एक कारण माना जा रहा है कि अगर सिद्धू का इस्तीफा स्वीकार कर लिया जाता पार्टी आलाकमान की तरफ से तो कहीं ना कहीं उनका हिंदू वोट और सिख वोट काफी नुकसान झेलना पड़ता, दोनों वोट खतरे में पड़ जाते। तो कहीं ना कहीं इन दोनों राज्यों में ये अंतर है कि चन्नी को चन्नी अपनी मनमानी नहीं कर पा रहे हैं, अपनी बातों को अच्छे से नहीं कर पा रहे हैं, अपने काम को अच्छे से नहीं निभा पा रहे हैं, जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में priyanka gandhi निभा रही है।
देखिए, तो जैसे चन्नी और नवजोत सिंह सिद्धू में जो टकरार चल रहा है, इसमें क्या priyanka gandhi दखल देती हुई नजर आएंगी? क्या priyanka gandhi को उत्तर, उत्तर प्रदेश छोड़कर पंजाब में भी जाने की जरूरत पड़ सकती है?
देखिए, मुझे नहीं लगता है कि priyanka gandhi उत्तर प्रदेश को छोड़कर पंजाब में जाना चाहेंगी या फिर उनको जाना चाहिए, क्योंकि देखिए उत्तर प्रदेश का जो विधानसभा चुनाव है बहुत अहम है, क्योंकि उत्तर प्रदेश की जो विधानसभा सीटें हैं वो 403 है, काफ़ी भारी मात्रा में वहाँ की सीटें हैं। तो मुझे नहीं लगता और ना ही मैं मानती हूँ कि प्रियंका को वहाँ से अपना फोकस हटाकर पंजाब पर जाना चाहिए, क्योंकि पंजाब पर ध्यान देने के लिए पार्टी आलाकमान पूरा ध्यान दे रही है, पंजाब की पूरी निगाहें बना के बैठी है, लेकिन priyanka gandhi को अपना फोकस उत्तर प्रदेश में ही करना चाहिए।
तो priyanka gandhi उत्तर प्रदेश में भी अप, अपनी सक्रियता और पूरा फोकस जो है वो उत्तर प्रदेश में ही देती हुई नजर आएंगी। आ, शुक्रिया नेहा इस विशेष जानकारी के लिए, और भी ऐसे कई विशेष जानकारी के लिए आप देखते रहिए SPN9news। नमस्कार।